अरे ये क्या हो रहा है? बिहार में एक तरफ पूर्ण शराबबंदी है, उसके बाद भी पड़ोसी राज्य से तस्कर बड़े बड़े कारनामा देने में कोई चूक नहीं करते। शायद तस्कर को यह पता नहीं कि बिहार प्रशासन अपना ध्यान लगाकर बैठे रहते हैं। ताज़ा मामला रजौन थाना क्षेत्र के अंतर्गत की है। गुप्त सूचना से पता चला कि दुमका भागलपुर मुख्य मार्ग पर दुमका की ओर से गिट्टी लदी ट्रक आ रही है। गिट्टी के नीचे शराब है। पता चलते ही रजौन थाना ने anti litter team Rajendra Prasad की अगुवाई में आने वाले वाहन की जांच की गई। इसी दरमियान शराब से भरी ट्रक जब्त कर लिया गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार शराब लगभग 25 लाख का है। वहीं दोनों तस्कर गाड़ी छोड़कर फरार हो गए। मैं आपको बता दूं, बिहार में पूर्ण शराबबंदी है, उसके बावजूद भी तस्कर अपना अंजाम देने में कोई कमी नहीं रखते।
आज मध्य विद्यालय औरैया संकुल के मध्य विद्यालय भोरना, मध्य विद्यालय नारायणपुर के जिला कार्यक्रम पदाधिकारी एवं जिला शिक्षा पदाधिकारी बांका द्वारा संचालित उन्नयन पल्लव के तहत बच्चे किस प्रकार ऑनलाइन क्लासेस से जुटेंगे। शिक्षा विभाग बांका के द्वारा जो बच्चे कोरोना काल में शिक्षा से वंचित रह रहे हैं, उनके लिए समग्र शिक्षा अभियान के द्वारा ऑनलाइन क्लासेस की शुरुआत की गई है। इनके मुख्य कर्ता धर्ता जिला कार्यक्रम पदाधिकारी हैं। आज के बैठक में जिला कार्यक्रम पदाधिकारी निशित प्रणीत सिंह सभी शिक्षकों को संबोधित कर रहे हैं कि किस तरह बच्चे ऑनलाइन क्लास से जुटेंगे। आज के बैठक में मुख्य रूप से नोडल शिक्षक पंकज कुमार, नारायणपुर के तारकिशोर यादव, मध्य विद्यालय बाराहाट के विजय कुमार चौधरी और विजल हरिजन परवत्ता के दिवाकर रजक उपस्थित हुए।
थाना क्षेत्र के हरिपुर गांव में शनिवार देर शाम दूसरे के आंगन में खस्सी आ जाने के विवाद में हुए मारपीट में एक वृद्ध महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। घटना के बाद जख्मी महिला को लेकर परिजनों ने पंजवारा थाना पहुंच मामले की जानकारी पुलिस को दी। पुलिस द्वारा घायल महिला को इलाज हेतु प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बराहाट भेजा। मामले को लेकर थाना क्षेत्र के हरिपुर गांव निवासी कुमोद मंडल ने पंजवारा थाना में लिखित आवेदन देते हुए गांव के ही महेश मंडल एवं उर्मिला देवी द्वारा गाली गलौज करने एवं इसका विरोध करने पर वादी की मां मंजू देवी को ईंट से मारकर गंभीर रूप से घायल कर देने का आरोप लगाते हुए प्राथमिकी दर्ज कराई है। मामले को लेकर थाना अध्यक्ष अनिल कुमार साहब ने बताया कि मारपीट के मामले में प्राथमिकी दर्ज कर लिया गया है।
प्रखंड राष्ट्रीय जनता दल राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के शहादत दिवस पर राजद प्रखंड कार्यालय रजौन में राजद प्रखंड अध्यक्ष बबलू सिंह चंद्रवंशी जी की अध्यक्षता में संपन्न हुई, जिसमें मुख्य अतिथि धोरैया विधायक श्री भूदेव चौधरी जी थे। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को याद करते हुए कहा, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने गुलामी की जंजीरों को तोड़कर अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ हमें आजादी दिलाने का काम किया, लेकिन आज के दिन ही अंग्रेजी हुकूमत की अनुयायी नाथूराम गोडसे ने हमारे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को गोलियों से छलनी करने का काम किया।
जिससे पूरा राष्ट्र रोया। आज फिर से हमारा समाज, हमारे देश, भाजपा सरकार ने गुलामी की जंजीरों में जकड़ रखी। सरकारी संपत्ति पूंजीपतियों के हाथों धीरे धीरे बेची जा रही है। आरक्षण खत्म कर दिया गया। बेरोजगारी, शिक्षा, स्वास्थ्य, महंगाई, किसानों के मुद्दे को लेकर केंद्र एवं राज्य सरकार के खिलाफ बरसे। मौके पर उपस्थित सभी लोगों ने पूज्य बापू महात्मा गांधी के तस्वीर पर माल्यार्पण किया, जिसमें राजद नेता पूर्व मुखिया जवाहर यादव, जिला सचिव भैरव सिंह कुशवाहा, प्रदेश सचिव अनिल रजक, प्रधान महासचिव सुरेश प्रसाद यादव, पूर्व प्रखंड अध्यक्ष संजय कुमार झा, युवा प्रखंड अध्यक्ष कृष्णानंद यादव, पंचायत समिति सदस्य नीलेश प्रसाद, प्रमुख प्रतिनिधि रणविजय सिंह उपस्थित थे।
बाइक चोरों का आतंक फिर से हुआ सक्रिय। प्राप्त जानकारी के अनुसार katoriya बाजार स्थित katoriya बांका मुख्य मार्ग से सटे यूको बैंक ऑफ इंडिया में एक ग्राहक शुक्रवार 28 जनवरी को अपने बाइक से ब्रांच में पैसे निकालने आया था और अपने बाइक को ब्रांच परिसर के बाहर खड़ी कर ब्रांच से पैसे निकालने को लेकर चला गया। इसी बीच जब ग्राहक बाहर आया तब तक अज्ञात चोरों ने पीड़ित रवि रंजन चौधरी पिता सीताराम चौधरी ग्राम katoriya थाना निवासी का बाइक लेकर नौ दो ग्यारह हो गए। काफी खोजबीन करने के बाद बाइक का पता नहीं चलने पर पीड़ित रवि रंजन उर्फ गुड्डू ने अज्ञात चोरों के विरुद्ध थाना में लिखित आवेदन देकर कार्रवाई करने की गुहार लगाई। चोरी की घटना को लेकर katoriya थाना अध्यक्ष नीरज तिवारी के निर्देश पर सौनी राकेश कुमार रजन दलबल के साथ पहुंचकर जांच पड़ताल शुरू की। पीड़ित के अनुसार शुक्रवार करीब दो बजे अपनी Hero Splendor bike J H sixteen B zero eight three five bank परिसर के बाहर खड़ी कर पैसे निकासी को लेकर बैंक कैंपस में चले गए। लंच का समय होने के कारण बैंक कर्मी कुछ देर के बाद पहुंचा। पैसे की निकासी में देरी होने के कारण तीन बजे जब ब्रांच से बाहर आया तो देखा कि वहां मेरा बाइक चोरी हो चुकी है। विदित हो कि बैंक ऑफ इंडिया ब्रांच वो इसके अलावा अलग-अलग से कई बार बाइक चोरी की घटना घट चुकी है, जो katoriya पुलिस की चुनौती देकर बाइक चोर बेधड़क इस तरह का अंजाम देकर लोगों का नींद हराम कर रहे हैं। अब देखना है कि पीड़ित के बाइक का कोई सुराग मिल पाता है या नहीं।
राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की चौहत्तरवीं पुण्यतिथि मनाई गई। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की चौहत्तरवीं पुण्यतिथि मनाई गई। डीएम ने महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। डीएम ने कहा, आज के दिन गांधी जी की पुण्यतिथि पर कुष्ठ रोग निवारण दिवस के रूप में भी मनाया जाता है।
कुष्ठ रोगियों को लेकर डीएम ने संदेश जारी किया। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को चौहत्तर साल पहले आज के दिन नाथूराम गोडसे ने तीन गोली मारकर उनकी हत्या कर दी थी। आज देश भर में महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर कई कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं, जिसको लेकर दरभंगा में भी पुण्यतिथि मनाया गया। लहेरिया सराय टावर चौक स्थित महात्मा गांधी की प्रतिमा पर दरभंगा के डीएम राजीव रोशन ने माल्यार्पण किया। साथ में जिला के कई पदाधिकारी उपस्थित रहे। वहीं इस अवसर पर डीएम राजीव रोशन ने कहा कि आज के दिन महात्मा गांधी के साथ कुष्ठ रोगियों के सेवा दिन को लेकर भी मनाया जाता है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी काफी स्नेह और सहानुभूति रखते थे कुष्ठ रोग से पीड़ित लोगों के लिए, क्योंकि वे जानते थे कि शुरू से क्या सामाजिक आयाम है। इसलिए राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने अपने जीवन में कुछ रूप से पीड़ित लोगों की काफी सेवा की और कुछ लोगों को समाज की मुख्य धारा से जोड़ने के लिए काफी प्रयास किया। कहा जाए तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के प्रयासों की वजह से ही भारत सहित कई देशों में अब कुछ रोगियों को सामाजिक बहिष्कार का सामना नहीं करना पड़ता है। अब लोग समझने लगे हैं कि यह रोग इलाज से भी दूर किया जा सकता है। यह संदेश पूरे समाज को बताना है कि कुष्ठ रोग पूर्व जन्म का पाप नहीं है, यह संक्रमण की बीमारी है।
राष्ट्रीय महात्मा गांधी, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के पुण्यतिथि के अवसर पर आज जो कुष्ठ दिवस के रूप में भी आयोजित किया जाता है, संकल्प और शपथ का पाठ किया गया है, संकल्प भी लिया गया है कि हम सब लोग जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का सेवा भाव था खासतौर से कुष्ठ रोगियों के लिए, तो अब तो वो बीमारी से पूरी तरह से जो है वो इलाज होने योग्य है, तो हम लोग समय से उसकी पहचान कर ले, जो भी रोगी है उसे अस्पताल तक लेके जाएं और पूरा एमडीटी का कोर्स खाने से वो पूरी तरह ठीक हो जाता है। और अगर उसके कारण कहीं कोई विकलांगता है तो सरकार की पेंशन योजना का भी उनको लाभ मिलता है। यही संदेश और संकल्प आज के दिवस के अवसर पर लिया गया है। हम जिले के लोगों से भी आह्वान करना चाहेंगे कि उनके आस पड़ोस में, उनके अगल बगल में अगर कोई ऐसे पहचान वाले लोग सामने आते हैं जिनमें इस प्रकार के लक्षण हो, कोई दाग धब्बा हो जिसमें खुजली नहीं होती है, जन्म से वो नहीं हो, तो उन्हें निकटतम जो स्वास्थ्य केंद्र है वहाँ पर जाने की सलाह दें और अगर वो पहचान होती है तो उनका इलाज पूरी तरह हो सकता है। साथ ही ये भी कि अगर कोई कुष्ठ रोगी हैं, ठीक हो गए हैं, तो उनसे कोई सामाजिक भेदभाव नहीं किया जाए। वो एक बीमारी की तरह है, ठीक हो जाने के बाद वो पूरी तरह सामान्य हो जाता है और लोग सामान्य जीवन जी सकता है।
जन वितरण की दुकान से लोगों को मिलेगा बेहतर क्वालिटी का राशन, सरकार ने कर दी है ये व्यवस्था। एक अप्रैल से शुरू होगी डिजिटल प्रणाली, ऑनलाइन भंडार प्रबंधन से खत्म होगी खामियां, रुकेगा लीकेज, भंडार वितरण की लागत घटा। इससे सार्वजनिक वितरण प्रणाली से जुड़े आठ करोड़ साठ लाख से ज़्यादा लोगों को गुणवत्ता वाला राशन मिलेगा।
एमएलसी चुनाव के लिए एनडीए की सीटों का ऐलान, बीजेपी 12, जदयू 11 तो एक सीट पारस को मिली। स्थानीय पदाधिकारी की 24 सीटों के लिए होने वाले बिहार विधान परिषद चुनाव के लिए राजग ने सीटों का ऐलान कर दिया। एमएलसी चुनाव में भाजपा 12 तो जदयू सीट पर चुनाव लड़ेगी। बीजेपी अपनी 12 सीटों में से एक लोक जनशक्ति पार्टी को देगी। पान खाने गए दुकानदार को लगा दिया गजब का चूना। बक्सर के राजपुर में हुई घटना से हैरान है व्यवसायी। पान खाने का शौक दुकानदार को महंगा पड़ गया, होठों की लाली ही उड़ गई, अब माथा पीटना पड़ रहा है। दरअसल थाना क्षेत्र के जमोली गांव में गल्ला की दुकान खुला छोड़कर पान खाने गए दुकानदार को सत्तर हजार का चूना लग गया। खान सर समेत इन शिक्षकों पर यह कार्रवाई कर सकती है पुलिस। जानिए पटना से एसएसपी क्या बोले। आरआरबी एनटीपीसी सी परीक्षा के रिजल्ट पर हंगामा मामले में अंडरग्राउंड चल रहे चर्चित शिक्षक खान सर समेत अन्य की मुसीबत बढ़ गई है। पटना एसएसपी ने कहा है कि तय समय पर हाजिर नहीं होने पर कार्रवाई की जा सकती है। यूपी चुनाव में भाजपा के साथ बात नहीं बनने के बाद अपने पार्टी के लोगों के ही निशाने पर आए केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह ने शनिवार को कहा कि हम तो आरंभ से ही कह रहे हैं कि यूपी विधानसभा चुनाव में हमें अकेले नहीं लड़ना चाहिए। जदयू का यूपी में अकेले लड़ने का कोई मतलब नहीं। भाजपा से बात हो रही थी, यह सच है। हम उन सीटों को लेकर बात कर रहे थे जिनके लिए फरवरी के दूसरे हफ्ते में नामांकन होना है। ऐसे में अगर उत्तर प्रदेश में भाजपा के साथ गठबंधन के लिए गए प्रयास को लेकर कोई टिप्पणी आती है तो हमें कुछ नहीं कहना है। कोई भजन कीर्तन या फिर कव्वाली करते रहे, हम तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की मजबूती के लिए काम करते हैं। जनता ने उन्हें 2025 तक काम करने का मौका दिया है, इसीलिए नीतीश कुमार सशक्त तरीके से काम करते रहे, इस पर ध्यान जरूरी है। जमालपुर bhagalpur किऊल रेल सेक्शन पर ट्रेनों का परिचालन शनिवार से पूरी तरह सामान्य हो गया है। छह दिन बाद यात्रियों को सुकून मिला है। रद्द और दूसरे रूट से चल रही ट्रेनें फिर से पुराने मार्ग पर दौड़ने लगी है। रेल परिचालन पहले की तरह पूर्ववत बहाल हो गया है। जमालपुर से बेगूसराय और खगड़िया जाने वाली ट्रेनें सोमवार से चलेगी। सुबह से रात स्टेशन पर यात्रियों की भीड़ रही। हर यात्री अपनी अपनी ट्रेन में आरक्षित सीटों को खोजते दिखे। विक्रमशिला सहित कई गाड़ियां एवं नई सुरंग होकर पुराने मार्ग से गई। ट्रेन परिचालन सामान्य होने से यात्री खुश दिखे। रेलखंड पर सरपट अप एवं डाउन लाइन से एक साथ ट्रेन परिचालन होने से यात्रियों को बड़ी राहत हुई।
बापू की यादें लिए चौहत्तर सालों से श्राद्ध दिवस मना रहा कटिहार का कुर्सेला। पढ़े 1934 का ऐतिहासिक हिस्सा। बिहार के कटिहार में एक जगह है कुर्सेला। कुर्सेला वो स्थान जो उन तेरह संगम स्थलों में शामिल, जहां बापू का अस्थि भस्म प्रभावित किया गया था। अपने गर्व में बापू की यादें लिए कुर्सेला हर रोज उनके भजनों को गाता दोहराता है।